नमस्ते दोस्तों, ज़ीरो DIGIT के इस यूट्यूब चैनल में आप सबों का स्वागत है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करेक्ट स्पेलिंग से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस करेंगे। इन वर्ड्स की एग्जाम में पूछे जाने की बहुत सारी आशंका है, तो चलिए इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं। देखो यहाँ पे सवाल आता है choose the word spelled correctly. जो भी वर्ड सही स्पेलिंग से लिखा हुआ है उसको आपको टिक करना है। तो यहाँ पे पहला सवाल है, आपको कर्नल का स्पेलिंग बताना है। कर्नल का स्पेलिंग क्या होगा? तो ऑप्शन में देखो यहाँ पे दिया है K A R N A L, C O R N A L, C O L O N E L या फिर C K O R N A L करके। सही स्पेलिंग क्या होगा? कर्नल। देखिए कर्नल में आर का बहुत स्पष्ट तरीके से उच्चार है, लेकिन इसके स्पेलिंग में कहीं पे भी आर नहीं यूज होता है। कर्नल का स्पेलिंग ये होता है कोलोनेल, ठीक है, कोलोनेल। यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन अलग हो रहा है, लेकिन इसका स्पेलिंग जो है इसी तरीके से लिखा जाएगा दोस्तों। यही होता है कर्नल। जो भी मिलिट्री में कर्नल वगैरह होते हैं ना सिपाहियों में, तो उसका स्पेलिंग होता है C O L O N E L, colonel, ठीक है। नेक्स्ट स्पेलिंग है, आपको बताना है यहाँ पे लेफ्टिनेंट का क्या स्पेलिंग होगा। लेफ्टिनेंट, ठीक है, लेफ्टिनेंट। देखो यहाँ पे तो स्पेलिंग दिया है L E F T N E N T करके, यहाँ पे दिया है L E F T N A N T करके, यहाँ पे L I E U T A N E N T और यहाँ पे दिया है L I E U T E N A N T. तो सही स्पेलिंग क्या होगा लेफ्टिनेंट का, ठीक है। तो इसको आपको टुकड़े टुकड़े में करना करो के याद रखिएगा, ये याद रह जाएगा। सही स्पेलिंग यहाँ से होगा, ये होगा लेफ्टिनेंट का स्पेलिंग, ठीक है। देखो यहाँ पे लाई है, लाई यानी झूठ बोलना, यू है यू, और यहाँ पे टेन है यानी दस, और एंट है ना, दस चीटियाँ जो है झूठ बोल रही है आपसे, लाई यू टेन एंड करके याद रखिएगा, लेफ्टिनेंट आपको याद रह जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है क्रिटिसाइज का आपको सही स्पेलिंग बताना है। देखो क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज क्या होगा यहाँ से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे स्पेलिंग तो नहीं पढ़ूँगा, आप ही वीडियो को पॉज करके स्पेलिंग को पढ़िएगा, मैं आपको यहाँ पे सही वाला स्पेलिंग बताऊँगा सिर्फ, ठीक है। तो क्रिटिसाइज जो होगा तो उसका स्पेलिंग यहाँ पे देखो सी से स्टार्ट होगा, पहली बात तो बोलूँगा क्रिटिसाइज, ठीक है। यहाँ पे के है लेकिन के से इसका स्पेलिंग नहीं होता है। और साइज जो है, साइज जो स्पेलिंग होगा इसका सी I S E होगा, सी I S E. तो ये देखिए सी से स्टार्ट है और सी I S E है, तो ये क्रिटिसाइज है ना। किसी को चिढ़ाना वगैरह उसका मत-, मतलब होता है क्रिटिसाइज करना। किसी को आप क्रिटिसाइज कर रहे हो यानी उसको, अ, निम्न तरीके से ट्रीट कर रहे हो उसको, ठीक है। जैसे साहब लोग अपने नौकरों को ट्रीट करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं ना, तो उस तरीके से ये क्रिटिसाइज होगा। नेक्स्ट है ह्यूमरस। ह्यूमरस का आपको स्पेलिंग बताना है, ह्यूमरस क्या होगा। तो यहाँ से देखो ह्यूमरस, तो जो होता है एच यू एम तो रहेगा स्पेलिंग में, हर स्पेलिंग में एच यू एम दिख रहा है आपको, लेकिन उसके बाद जो है ह्यूमरस यानी ओ होगा आर ओ यू एस, ठीक है, ह्यूमरस, इस तरीके से इसका स्पेलिंग होगा। तो बाकी सारे देखिए ये स्पेलिंग को किस तरह, अ, गलत लिखा गया है यहाँ पे, यहाँ पे आपको डबल एम दिख रहा है, यहाँ पे कोई ओ का यूज़ नहीं हुआ है ह्यूमरस, और यहाँ पे ओ यहाँ पे मिक्स किया गया है, आर ओ आर ओ होता है ना, तो ये वाला यहाँ पे सही होगा ह्यूमोरस करके, ठीक है, ह्यूमरस होगा ये H U M O R O U S करके ह्यूमरस, ठीक है।
नेक्स्ट है यहाँ पे हाइट का स्पेलिंग बताना है। देखो बहुत ही जनरल वर्ड है हाइट, लेकिन बहुत लोगों को कंफ्यूज भी कर जाता है इतने सारे ऑप्शन देख के। हाइट का स्पेलिंग आप बोलिएगा क्या होगा, ठीक है। आपको एट का स्पेलिंग पता होता है, एट है ना, एट क्या होगा, E I G H T eight होता है। इसके सामने अगर आप एच लगा दो तो ये हाइट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। बहुत आसान है हाइट का स्पेलिंग याद रखना। तो ये सी वाला जो है सही होगा, ठीक है। एच एट करके हाइट का स्पेलिंग आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट है आपको प्रोफेसर का स्पेलिंग बताना है। प्रोफेसर हम बहुत जनरली बोल जाते हैं ना, ये फलाने कॉलेज में प्रोफेसर है ऐसे वैसे, तो प्रोफेसर का स्पेलिंग बताइएगा क्या होगा। तो प्रोफेसर के स्पेलिंग में ये सर तो नहीं होता है, ठीक है, एस I R sir होगा, लेकिन ये प्रोफेसर वाला सर नहीं है, सर प्रोफेसर में एस ओ आर होता है, ठीक है, एस ओ आर। और इसके स्पेलिंग में आपको डबल एफ नहीं होता है दोस्तों, ये डबल एफ नहीं होगा, ये सिंगल एफ होगा और डबल एस होता है, तो ये प्रोफेसर सही होगा, P R O F E double S O R करके, ठीक है, प्रोफेसर डबल एस होगा, सिंगल एफ होगा दोस्तों, और एस ओ आर होगा सर का, तो प्रोफेसर। नेक्स्ट है फेवरेट। फेवरेट का क्या मतलब होगा यहाँ पे, फेवरेट का स्पेलिंग बोलिए। तो देखिए फेवरेट का स्पेलिंग जो है ना पी एच से नहीं बल्कि एफ से स्टार्ट होता है, फेवरेट, ठीक है। और जो लास्ट का रेट है ना वो राइट होता है, फेवराइट करके, फेवराइट हमारा जो भी फेवरेट सब्जेक्ट होता है ना तो फेवरेट है, वो मेरा खास है ना, फेवरेट है, कुछ भी है तो जो है फेवरेट है, मेरा खास है, तो ये स्पेलिंग यहाँ से सही होगा। एफ से स्टार्ट करना है R I T E favourite करके, O U R I T E F A V O U R I T E, favourite है, आपका कोई खास है तो इस तरीके से आपने बोल देना है कि फेवराइट करके, ठीक है। नेक्स्ट स्पेलिंग है यहाँ पे वायर्ड। वायर्ड का स्पेलिंग आपको बताना है, ठीक है, जो भी इसका आपको प्रोनाउंसिएशन करते होंगे वियर्ड या फिर वायर्ड, तो सही स्पेलिंग क्या होगा। वायर्ड यानी विचित्र, कुछ भी चीज़ें जो नॉर्मल से नहीं होती ना, विचित्र होती है थोड़ी सी, तो उसको वायर्ड बोला जाता है। और इस वायर्ड का स्पेलिंग या फिर वियर्ड का स्पेलिंग आपको बताना है दोस्तों। देखिए यहाँ पे आई ई कर दिया है, यहाँ पे ई आई कर दिया है, यहाँ पे आई ए है, यहाँ पे ए आई है। तो वियर्ड के स्पेलिंग में क्या होगा, देखो आपने बर्ड तो सुना होगा, बर्ड है ना, बर्ड, तो यहाँ पे हम उई कर दे, वी आर बर्ड है ना, वी आर बर्ड मतलब क्या होगा, हम अगर पक्षी बनेंगे तो कुछ विचित्र बोल रहे हैं ना, कुछ विचित्र हो रहा है उससे, तो we bird, we bird से, तो इस बी की जगह पे आप अगर वी लिख दोगे तो वो ये बर्ड हो जाएगा। तो आपको ये स्पेलिंग याद रखेगा दोस्तों, ये V R I R D करके we bird, B की जगह पे आपको डब्ल्यू ई लगा देना है तो ये बर्ड का वियर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रह जाएगा दोस्तों, वियर्ड यानी बड़ी विचित्र चीज है, ठीक है। तो चलिए आगे नेक्स्ट सवाल को देखते हैं। ये बहुत ही खास वर्ड है जो आपकी एग्जाम में पूछे जाने की बहुत सारी आशंकाएं है। नेक्स्ट वर्ड है हमें वैक्यूम के बारे में बताना है। वैक्यूम का स्पेलिंग क्या होगा? वैक्यूम मतलब जहाँ पे वात यानी हवा का, अ, हवा नहीं है, है ना, हवा जहाँ पे नहीं है उस जगह को हम वैक्यूम बोलते हैं। तो यहाँ से वैक्यूम का स्पेलिंग बताइए क्या होगा। देखो यहाँ पे सी यू एम लिखा है वैक्यूम, यहाँ पे double C U double M लिखा है, यहाँ पे डबल सी यू एम लिखा है, या फिर सी डबल यू एम लिखा है। तो वैक्यूम एक ऐसी जगह है जहाँ से हवा को बाहर निकाल दिया गया है, यहाँ पे कोई हवा नहीं रहेगी, है ना, ज़ीरो हवा का प्रमाण है, यहाँ पे एयर ही नहीं है, ठीक है, बिल्कुल ज़ीरो एयर है, तो एयर को यहाँ से निकाल दिया गया है, यू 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 करके यहाँ से निकाल दिया, तुम भी बाहर जाओ, तुम भी बाहर जाओ, दो सारे यू को, यानी आप बाहर जाओ, आप बाहर जाओ बोलते हैं ना, you come out, you come out, यानी यहाँ पे डबल यू होता है दोस्तों वैक्यूम में, लेकिन सी सिंगल है, यम सिंगल है, बाकी कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। You, you are out, you are out, you are out, you are out, सारी एयर को यहाँ से बाहर निकाल दिया सर, ठीक है। जितने भी गैसेस है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ऑक्साइड या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड, जितने भी गैस है, सी ओ टू, सारे को हम बोल रहे हैं you are out, you are out, you are out, you are out. तो यहाँ पे कोई नहीं बच रहा है, सिर्फ यू यू जो है वो डबल है, बाकी तो सिंगल ही है। तो ये वैक्यूम का स्पेलिंग हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है कमिटी। कमिटी जो संगठन होता है ना, कमिटी किसी भी चीज़ की कमिटी होती है, मेडिकल केमिस्ट ड्रगिस्ट वालों की कमिटी होती है, तो ये कमिटी का स्पेलिंग बताइएगा आप क्या होगा। तो कमिटी जो है ना, एक बहुत सारे लोगों की कमिटी होती है, उसमें संगठन होता है, तो इसमें जो आपको दिख रहा है ये मीटी, मीटी में देखिए ये स्पेलिंग में मिस्टेक दिख रहा है आपको, तो ये सही स्पेलिंग जो होता है ना कमिटी, कमिटी यानी हर लोग साथ साथ में होते हैं ना, एक ही विचार के लोग होते हैं, तो डबल एम होगा, डबल टी होगा, डबल ई होगा, तो ये सब लोग साथ में एक ही विचार के, इनकी एक कमिटी है, तो double M double T double E होगा इसमें, ठीक है। कमिटी यहाँ पे आया होगा, तो ये चीज़ यहाँ से सही होगा दोस्तों, कमिटी। बहुत बार शब्द इस्तेमाल होता है, स्पेलिंग को याद रखिएगा। नेक्स्ट है कैलामिटी। कैलामिटी यानी डिजास्टर है ना, बहुत जो बड़ी चीज़ में बुराई हो रही है उसको हम कैलामिटी, एक डिजास्टर बोल सकते हैं। तो यहाँ से आपको डिजास्टर का जो कैलामिटी है उसका स्पेलिंग सही बताना है। कैलामिटी का स्पेलिंग ये आपको पता होगा तभी आएगा, आपने कभी पढ़ा ही नहीं होगा तो कैसे आएगा। ये इस वर्ड का आपका कोई लेना देना नहीं होगा तो आपको स्पेलिंग नहीं आ सकता। आपको वो वर्ड कभी ना कभी देखा हुआ होना चाहिए, उसका मतलब होता, पता होना चाहिए, तभी आप ऐसे वर्ड का सही स्पेलिंग बता पाते हो। तो कैलामिटी जो है डिजास्टर, उसका सही स्पेलिंग ये होता है, सी से स्टार्ट होगा कैलामिटी, सिंपल स्पेलिंग है इसका, C A L A M I T Y, calamity, ठीक है, इसमें माइटी वगैरह कुछ नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है प्रोनाउंसिएशन। हम हर बार बोलते हैं कि इसका प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है, कोई भी विचार कर रहा है, जैसे वियर्ड है उसको वायर्ड बोल रहे हैं, वायर्ड है उसको वियर्ड बोल रहे हैं, तो ये सारा उसका प्रोनाउंसिएशन का प्रॉब्लम होता है, ठीक है। आप <clears throat> इसका जो भी आंसर होगा प्रोनाउंस, कोई सी भी वर्ड को सही तरीके से प्रोनाउंस करना है, तो यहाँ से प्रोनाउंसिएशन का स्पेलिंग बताइएगा क्या होगा। तो यहाँ पे देखो ये नाउन लिखा है इसमें, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन, प्रोनाउंसिएशन, इसमें नाउन का कोई मतलब नहीं है दोस्तों, प्रोनाउंसिएशन एन यू एन होता है, ठीक है, एन यू एन होगा, एन यू एन यहाँ पे है, एन यू एन यहाँ पे भी है, एन यू एन यहाँ पे भी है, यहाँ पे नाउन है सॉरी, तो ये एन यू एन सही होता है दोस्तों, एन यू एन। और सी एशन जो है C I A T I O N होता है, सी एशन, ठीक है, तो प्रोनाउंसिएशन, तो यहाँ से सही स्पेलिंग हुआ सी, प्रोनंसिएशन करके, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है हेल्यूसिनेशन। हेल्यूसिनेशन जो दिन में भी सपने देखने की आदत होती है ना, तो उसको थोड़ा सा हेल्यूसिनेशन, एक नशा नशा होने के बाद में एक आदमी हेल्यूसिनेशन के फेज में जाता है, हेल्यूसिनेशन। तो उस हेल्यूसिनेशन का स्पेलिंग बताइएगा। देखिए हाल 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 जो है हेल्यूसिनेशन का हाल, उसमें आपको पहले तो पता होना चाहिए सिंगल एल आएगा कि डबल एल आएगा। हेल्यूसिनेशन, हेल्यूसिनेशन, तो इसमें डबल एल आएगा दोस्तों। एक हॉल होगा, ठीक है, एक हॉल होगा, ठीक है, यूसिनेशन, आप कुछ उसमें देख रहे हो सीन, है ना, तो यहाँ से आपको ये एस I N नहीं होता है, सी I N होगा, ठीक है, हेल्यूसिनेशन करके। तो इस वर्ड को याद रखिएगा, हेल्यूसिनेशन, डबल एल होगा ये और सी से सिनेशन होगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है यहाँ पे आर्मागेडॉन, ये भी वर्ड बहुत कम बार आपने सुना होगा। आर्मागेडॉन क्या होता है, एक बहुत बड़ा वार, बहुत बड़ी फाइट होती है, जैसे हम न्यूक्लियर आर्मागेडॉन भी बोल सकते हैं। न्यूक्लियर आर्मागेडॉन यानी न्यूक्लियर फाइट होगा। तो आर्मागेडॉन का स्पेलिंग क्या है, बस यहाँ से आप डायरेक्टली याद रखिए, गेडॉन है, ये गेडॉन है यानी G E double D O N होगा, ठीक है। डॉन वाला गेट, डॉन जो है, डॉन लोग ही फाइट करते हैं ना, तो डन वगैरह इसमें कुछ नहीं होगा, डन नहीं होगा, डॉन होगा, ठीक है, डी ओ एन डॉन, और गेडॉन है ना, गेडॉन, तो आर्मागेडॉन बहुत बड़ी फाइट होती है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है एंथम के हम स्पेलिंग बताना है, हमारा नेशनल एंथम होता है ना, तो उस एंथम का आपको स्पेलिंग बताना है क्या सही होगा। देखो इसमें एंथम है और इसमें एंथम है, इसमें एंथम है, या फिर यहाँ पे एंथम है, तो सही स्पेलिंग क्या होगा दोस्तों। एंथम क्या होता है, एक बहुत बड़े ग्रुप का एक जो प्रतिज्ञा होती है, एक राष्ट्रगीत होता है ना नेशनल एंथम, तो वो सभी के लिए लागू होगा, बहुत बड़े लोग होंगे वहाँ पे, बहुत ता-, बड़ी तादाद में लोग होंगे, तो हम उसको देम बोलेंगे ना, इतने सारे लोग हैं देम, ये देम यानी उनकी ये, अ, राष्ट्रगीत गान है, नेशनल एंथम है, उनका है ये, है ना, उस ग्रुप का है, उस ग्रुप को हम देम बोलेंगे, तो ये एंथम बोलेंगे, है ना, एंथम का स्पेलिंग इस, इस तरीके से होता है। चलो नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़े, बढ़ेंगे। यहाँ पे आपको चूज करना है सही स्पेलिंग क्या है अकोमोडेट का, ठीक है, अकोमोडेट। देखो अकोमोडेट में ए से तो स्टार्ट हो ही रहा है, लेकिन कोमोडेट जो है यहाँ पे सी और एम का प्रॉब्लम बहुत बार आता है। डेट तो है ही आखिर में, लेकिन ये कोमो जो है ना, ये कोमो का स्पेलिंग आपको पता होना चाहिए। और ये कोमो, कोमो देखिए हर बार आपको कोमो ही यहाँ पे डिफरेंट दिखाई दे रहा है। जो एकोमोडेट की बात आती है तो इसमें डबल सी डबल एम होगा दोस्तों, डबल सी डबल एम, ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है डबल सी डबल एम, तो ये अकोमोडेट है, यहाँ पे डेट है, अकोमोडेट है, तो ये सही होगा, ठीक है, अकोमोडेट। नेक्स्ट है यहाँ पे रिकमेंड करना है, किसी को आप रिकमेंड करते हो ना, तो रिकमेंड का स्पेलिंग आपने बताना है। रिकमेंड यहाँ पे भी आपको ये बीच में जो कम है उसको ही याद रखना है। रिकमेंड क्या नहीं, इसमें एक सिंगल सी आएगा और डबल एम आएगा दोस्तों, सिंगल सी और डबल एम आएगा। रिकमेंड करना, किसी को आप रिकमेंड कर रहे हो ना, तो ये रिकमेंड होगा, सी ओ डबल एम होगा और रिकमेंड ई आएगा, ठीक है।
नेक्स्ट आपको मेंटेनेंस, हर बार हम बात करते हैं ना मेंटेनेंस, मेंटेनेंस का चेक देना है, मेंटेनेंस वगैरह, किसी चीज़ का मेंटेनेंस होता है, लिफ्ट का मेंटेनेंस होता है, तो मेंटेनेंस का क्या स्पेलिंग होगा? तो यहाँ पे देखो एम ई एन से मेन लिखा है, यहाँ पे एम ए I N से मेन लिखा है, तो मेंटेनेंस क्या है? मेंटेनेंस एक बहुत बड़ी मेन चीज़ होती है दोस्तों, मेन है, मुख्य है, तो ये मेन से ये एम ए I N होगा, ठीक है, मेंटेनेंस। अब मेंटेनेंस में आपको ये टेन भी आएगा, टी ए I N नहीं आएगा, टी ई एन आएगा, ठीक है, टेन। तो मेन जो मुख्य है टेन है, और जो ए एन सी ई होता है, ई एन सी नहीं होता है, ए एन सी ई है ना। एंट्रांस का जो है मेंटेनेंस, लिफ्ट में एंट्रांस कर रहे हो आप, ऐसे करके याद रखिए, लिफ्ट में एंट्रांस, ट्रांस यानी आंस आएगा इसमें, ठीक है। और टेन रुपीज़ देना है आपको, मेन मेन मुख्य जो लिफ्ट का एंट्रांस है उसके लिए आपको टेन रुपीज़ देना है, तो मेंटेनेंस करके याद रखिएगा, ये डी यहाँ से सही होगा, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे गलत है। नेक्स्ट है कंसाइंस का स्पेलिंग बताना है। कंसाइंस अपने अंतःकरण, अपने आप को जो ज्ञान होता है, क्या चीज़ अच्छी है क्या चीज़ बुरी है, उसको कंसाइंस बोलते हैं। और यहाँ पे आपको कंसाइंस का ही स्पेलिंग बताना है दोस्तों। देखिए कंसाइंस में ये टी आई कुछ नहीं होता है, ठीक है, ये साइंस है, एक साइंस है, तो ये साइंस वाले स्पेलिंग वाले सही होंगे, ठीक है, साइंस। लेकिन आप कंसाइंस, अब कन को सी ओ यू एन बोलेंगे, सी यू एन बोलेंगे या सी ओ एन बोलेंगे, तो सी ओ एन जो है वो सही होगा, सी ओ यू एन गलत होगा, सी यू एन गलत होगा, सी ओ एन कॉन्साइंस, ठीक है, कॉन्साइंस हमारे अंतःकरण की बात है, हमारा ज्ञान है, कुछ चीज़ें अच्छी बुरी को परखना होता है, ठीक है, कंसाइंस। नेक्स्ट है रिदम। रिदम है ना, हम जानते हैं ना हमारे हार्ट का रिदम होता है, तो ये रिदम, रिदम के बारे में आपको स्पेलिंग बताना है, ये रिदम क्या है। ये यहाँ पे देखो R Y T H M लिखा है डायरेक्टली रिदम, ये भी रिदम होगा, ये भी रिदम, पढ़ने में तो सभी रिदम ही लग रहे हैं, लेकिन सही स्पेलिंग क्या होगा दोस्तों, तो इसका सही स्पेलिंग होता है R H Y T H M करके रिदम, ठीक है। इस दम में कोई भी यहाँ पे आई ओ यू ए नहीं है, कोई भी कंस वोवेल नहीं आएगा, ठीक है, सारे कंसोनेंट हैं टी एच एम करके R H Y T H M, तो ये सारा आपको याद रहेगा रिदम, ठीक है। तो हमारे हार्ट के नॉर्मल रिदम चलते हैं, तो उस रिदम के ज़रिए आप याद रखिए, रिदमिक है। नेक्स्ट है बहुत ही आसान स्पेलिंग आपको बताना है, राइटिंग का स्पेलिंग क्या होगा। हम कुछ लिखते हैं तो राइटिंग का स्पेलिंग क्या होगा, यहाँ पे देखो डबल टी दिया है, यहाँ पे जी एच टी I N लग के यहाँ पे are I ji H T का है, तो राइटिंग यानी हमें पता है राइट का spelling W R I T E होगा। अब यहाँ से राइटिंग है तो ई हटा के I N G लगा दो, कोई डबल टी नहीं आने वाला है, ठीक है दोस्तों। डबल टी के साथ में कंफ्यूज मत रहिएगा। और किसी किसी को लगता है राइट स्पेलिंग गलत है तो राइट के साथ I N G लगा राइटिंग हो जाएगा, गलत है ये, ये राइटिंग सही होगा। नेक्स्ट है रफ, रफ का स्पेलिंग बताइएगा, रफ है ना, कफ का स्पेलिंग सभी को पता है सी ओ यू जी एच होता है, तो रफ का स्पेलिंग सी को हटा के आर लगा दीजिएगा, रफ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से R O you ji H होगा, are you ओ नहीं होगा, ये सारे गलत हो जाएंगे दोस्तों, R O you ji H, ठीक है। कफ तो सभी को पता है ना, सी ओ यू जी एच होता है।
नेक्स्ट है फोर्टीन। फोर्टीन का स्पेलिंग बताइएगा, फोर्टीन क्या होगा? एफ ओ आर होगा या फिर एफ ओ यू आर होगा या फिर टी डबल ई एन या टी आई एन होगा। देखो फोर है ना, एफ ओ यू आर होता है, ठीक है, और टीन जो होता है ना, ये चौदह की बात चल रही है, चालीस की होती तो टी वाई लिख देते, अब ये चौदह की बात चल रही है तो टीन एजर्स होते हैं ना, double T double E N, teenagers, ठीक है, थर्टीन से लेकर के नाइनटीन तक ये टीन एजर्स होते हैं, तो टीन का स्पेलिंग ये होगा टी डबल ई एन करके, और ये फोर का होगा तो ये फोर्टीन के लिए सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, आशा करता हूँ आपको सारे वर्ड अच्छे लगे होंगे, बहुत सारे के स्पेलिंग आपको पता होंगे दोस्तों। तो इस वीडियो को आपने ज़रूर लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है दोस्तों, ठीक है। और उन लोगों से मेरी दरखास्त है जिन लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिएगा। इससे होता क्या है कि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा और आपको यूं ही लाभ होता रहेगा दोस्तों। तो फिर से मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you.